दोस्तों नमस्कार मैं अमने अंदर पटेल बात करते हैं उत्तर परदेश की राजनीती में जीस तरह से स्वार सीट स्वार टांडा की सीट को लेकर जीस तरह से पूरी तरह से कवायत समाजवदी पार्टी और भारती जनता पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का इंटरी म आना जा रहा है मैं आपको बताते चलो कि जिस से तत्थ को 2022 में मुस्लिम समाज भूलता हुआ देरे देरे नजर आ रहा था क्या ये घाव को ताजा हो जाएगी कि बहुत बड़ी खबर अपडेट मैं बता दू कि यहां पे बहुजन समाज पार्टी अपना कंडिडेट वो भ बात कर रहा हूँ जो आजम खान के पूत्र अबदुल्ला आजम की बिधाय की निरस्त होने के बाद कोट के माद्यम से वहां पे अभी 10 मई को चुनाओ कर आए जाएगा 13 मई को वहां पे रजल्ट आ जाएगा अब चर्चा समाज भूदी पार्टी की तरफ से यह है कि स्व से बड़ा सवाल है कि बहुजन समाज पार्टी बहन कुमारी मयावती जी लगातार मैं आपको बता दूँ कि जिस तरह से उपचुनाओ से दूरी बना के रखती है लेकिन समय समय पर अपना कंडिडेट उतारती है और भारती जनता पार्टी के B टीम का उनके उपर जो ट्र प्रवाने के लिए लड़ेंगी यह तमाम सारा बिकल्प मुद्दे उठते हुए नजर आ रहे हैं अपसे बड़ा सवाल है कि जो यहां पर सर्वेक आया है एक सर्वेक राया था और उसमें अकलेश यादा और बहन कुमारी मयावती जी और क्योंकि मैं मुशलिम सीट की इस सर्वे के माध्धान से पता चल जागा एबीपी का सर्वे था अभी जैस्ते मेरे ख्याल से एक हप्ते पाले का सर्वे है जिसमें मुसलिम समाज क्या सपा को पसंद करता है कितना परसंट जो है कि बहुजन समाज पार्टी को पसंद करता है और कितना परसंट जो है कि भारत बता दो 68% मुसलिम समाज जोएकी समाजवादी पार्टी को पसंद करता हुआ नजर आ रहा है और 17% मुसलिम समाज जोएकी भारती जनता पार्टी को पसंद करता हुआ नजर आ रहा है और 17% मुसलिम समाज जोएकी भारती जनता पार्टी को पसंद करता हुआ नजर आ रहा है और जो वहाँ पर समीकर अर्बन रहे हैं दूसरी चीज है कि अगर बहनकुमारी मयावती जी इस चुनौप में कंडिडेट खड़ा कर देती हैं मुश्लिम समाज का यह जहां तक अंद्रोनी खबर है कि खड़ा कर सकती हैं अगर खड़ा कर देती हैं और सपा वहाँ से जीत ज सचाई कोई से दबती नहीं जो चीजे साफ है वया होती है साफ हो जाती है सब आजकल राजनीति को समझते हैं परकते हैं और जानते हैं कि 2022 का टिकट बितरा बहन जी ने कैसे किया था तो जो यह धिरे-धिरे भूल रहे थे क्या इस्वार टांडा की सीट पर अगर बहन जी